हेलो दोस्तों, आप सभी का मेरे चैनल पर फिर से स्वागत है। जैसा कि हमारा INTERVIEW का टॉपिक अभी चल रहा है, लास्ट टॉपिक हमने फंडामेंटल्स को कवर किया था, तो इस टॉपिक में हम FUEL AND COMBUSTION और PROPERTIES OF STEAM को कवर करेंगे। अ, हम जो, जो हमारे क्वेश्चंस हैं, आप बोल सकते हैं बहुत ही बेसिक्स हैं। बेसिक इन द सेंस कि क्या होता है, वो ऐसे क्वेश्चंस हैं जो हमें जब सडन पूछा जाता है तो हम उसका आंसर जो है डिफाइन नहीं कर पाते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि अगर सडन पूछा जाता है तो क्या होता है कि हम उस पर एक मतलब बोल सकते हैं कि उसे एक्सप्लेन करने में कई सारे सेंटेंस या फिर लंबा हम सम-, समझा नहीं पाते हैं। तो हमें वो वन वर्ड या टू वर्ड्स में कैसे उसको कवर करना है, आप बोल सकते हैं कि कैसे उसको समझा सकते हैं, ये सब चीज़ें हम इसमें डिफाइन करेंगे। ठीक है, ये सब हमारा मेन INTERVIEW का टॉपिक यही है। क्योंकि अगर एग्जांपल ले किसी भी एक क्वेश्चन का, जैसे अगर हम हमारा जो भी आज के टॉपिक का पहला क्वेश्चन है फॉसिल फ्यूल क्या होता है, तो हम इसके ऊपर डेढ़ या दो पेज लिख सकते हैं आराम से फॉसिल फ्यूल के बारे में थ्योरी पेपर में। लेकिन हमें क्या होता है कि वो डेढ़ दो पेज नहीं, हमें एक या दो वर्ड में सेंट-, समझाना होता है, एक सेंटेंस में कंप्लीट करना होता है। तो वो कैसे समझाना है, कैसे क्या चीज़ बताना है और क्या नहीं बताना है, ये सब चीज़ें हम कवर करेंगे अपने INTERVIEW में। तो बहुत ही चीज़ें हैं, इससे क्या होता है कि टॉपिक वाइज चलने से हमारा चैप्टर भी कवर हो जाएगा और फिर हमारे वो पता चलेगा कि हाँ INTERVIEW में किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। क्योंकि एक वर्ड्स पकड़ा जाता है INTERVIEW में, कोई भी आप किसी चीज़ को डिफाइन करते हैं तो एक वर्ड पकड़ लिया जाता है कि ये क्या होता है और वहीं से INTERVIEW आपका शुरू होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक, कैसे हमें किसी भी वर्ड को, किसी भी, अ, क्वेश्चन को कैसे एक या दो सेंटेंस में कवर करना है, वो चीज़ हम देखेंगे। तो पहला, पहला जो क्वेश्चन है हमारा वो है what is meaning of fossil fuel. Fossil fuel का मतलब क्या है? तो फॉसिल फ्यूल हमें पता है, फॉसिल मतलब होता है अवशेष। तो फॉसिल फ्यूल हमारा फ्यूल के बारे में डिस्क्राइब किया गया है। तो हमारा जो फॉसिल फ्यूल है यानी कि अवशेष फ्यूल, जो हमारा कोयला है या फिर हमारा हम बोल सकते हैं कि हाँ H S D F O oil है, गैस है, ये सब क्या होता है कि एक लंबे अंतराल पे काफ़ी टाइम बाद, काफ़ी टाइम जो है ये मेनली जो प्लांट्स और एनिमल्स का इनसे बनते हैं। ये क्या होता है काफ़ी मिलियंस ऑफ ईयर में क्या होता है, ज़मीन के नीचे जाने के बाद एक हाई टेम्परेचर प्रेशर में ये क्या होता है कि जो कोयला, जो लकड़ी होता है वो कोल में और बाकी हमारा जो एनिमल्स जो होते हैं उनके थ्रू हमारा पेट्रोलियम डेवलप होता है। आप बोल सकते हैं कि यहाँ क्रूड ऑयल बनता है और वहाँ से हम क्या करते हैं अपना एक्सट्रैक्ट कर लेते हैं, क्रूड ऑयल से एक्सट्रैक्ट करके अपना H S D F O या फिर हम बोल सकते हैं कि हाँ जो भी डीजल है, पेट्रोल है, वो सब चीज़ें हम निकालते हैं वहाँ पर। ठीक है, तो ये हमारा डिफाइन होगा वन वर्ड में कि हाँ ये जो एक्स, प्लांट्स और एनिमल्स हैं उनके अवशेष को हम जब ज़मीन के नीचे वो दबे रहते हैं काफ़ी सालों तक, तो एक हाई टेम्परेचर प्रेशर पे वो फॉसिल फ्यूल में कन्वर्ट हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what is difference between primary and secondary fuel. ये भी हमें बच-, बड़े, बड़े अच्छे से पता है। तो प्राइमरी फ्यूल वो है जो हमें डायरेक्टली नेचर से मिलता है। तो जैसे कि अगर हम बात करें नेचर में हमें कौन-कौन सा फ्यूल मिलता है डायरेक्टली, कोल, वुड, लकड़ी जो है डायरेक्टली मिल जाता है, पेट्रोलियम यानी कि हम बोल सकते हैं कि हाँ क्रूड ऑयल, and natural gases are the primary fuel. अब हम बात करें सेकेंडरी फ्यूल का, जो कि प्राइमरी फ्यूल से बनाया जाता है या फिर प्राइमरी फ्यूल का सेकेंड फॉर्म है, वहाँ से हम उसको लेते हैं। तो अगर हम बात करें कि प्राइमरी सेकेंडरी फ्यूल कौन से हैं, तो कोक, कोक हम कैसे बनाते हैं, लकड़ी से बनाते हैं, ठीक है। Fuel and fuel, fuel oil, जो हमारा फ्यूल है उससे ऑयल बनाते हैं। पेट्रोल एंड डीजल्स ये और किरोसिन, ये क्या होता है, हम क्रूड ऑयल जो हमारा प्राइमरी फ्यूल है वहाँ से एक्सट्रैक्ट करते हैं, तो वहाँ से हमें मिलता है ये सबसे एज अ सेकेंडरी प्रोडक्ट, ठीक है। तो ये हमारे सेकेंडरी फ्यूल हुए हैं। What are the stages of coal formation? Coal formation यानी कि वो आ, बोल सकते हैं कि हाँ वहाँ से जहाँ से अगर हम बात करें कि लकड़ी जो हमारी गई, हमने डिस्कस किया था फॉसल फ्यूल में कि जब भी वो, वो लकड़ी हमारा ज़मीन के नीचे दबा होता है तो वो क्या होता है कि एक कन्वर्जन होता है उसमें धीरे धीरे। तो बात करेंगे कि सबसे कम यानी लकड़ी के बाद वो क्या कन्वर्स होगा, कन्वर्ट होगा तो पीट में होगा। पीट की सीवी जो होती है, कैलोरीफिक वैल्यू बहुत कम होती है। अब वहाँ से फिर क्या होता है, वो पीट जो है कन्वर्ट होते होते हमारा एंथ्रासाइट में जाता है। तो उसके स्टेजेस बताने हैं। तो पीट से हमारा lignite, then brown coal, sub bituminous coal, bituminous coal, semi anthracite और एंथ्रासाइट। एंथ्रासाइट हमारा माना जाता है कि बेस्ट कोल है और काफ़ी हार्ड होता है as compare to peat. Peat बहुत ही लो ग्रेड का कोल होता है और काफ़ी काफ़ी सॉफ्ट कोल होता है, उसकी सीवी भी बहुत कम होती है, ठीक है। तो ये हमें इतना नहीं बताना है, हमें स्टेजेस बता देने हैं कि हाँ peat, lignite, brown coal, sub bituminous, bituminous, sub anthracite and anthracite. आप एक दो बीच में अगर भूल भी जाते हैं तो कोई इसके लिए आपको सज़ा नहीं मिलेगा, ठीक है। Why calorific value of oil is more? Calorific value oil की ज़्यादा क्यों होती है? तो हम बात सीधा बात है कि अगर हमसे मोर पूछा रहा है, इसका मतलब कंपेरिजन पूछा जाता है कोयले से, तो कोल के कंपेरिजन में क्यों ज़्यादा होती है? तो जब हम कोल और ऑयल को कंपेरिजन करेंगे तो हमें एक चीज़ मिलता है कि हाइड्रोजन जो होता है वो ऑयल में ज़्यादा होता है as compare to fuel coals के। तो हाइड्रोजन से क्या मतलब निकलता है? हम बात करें कि कार्बन भी लगभग कंपेरेटिवली ज़्यादा होता है, लेकिन कार्बन के केस में अगर हम बात करें कि कार्बन का जो कैलोरीफिक वैल्यू है वो होता है लगभग आठ हज़ार एक सौ पचास किलो कैलोरी पर केजी। जबकि अगर हम बात करें कि हाइड्रोजन का, तो हाइड्रोजन का होता है लगभग उनतीस हज़ार किलो कैलोरी पर केजी। आप देख रहे हैं कि ये उनतीस हज़ार है, तो इसकी वजह से यानी कि बारह से पंद्रह परसेंट हमारा जो हाइड्रोजन होता है ये हमारा इम्पैक्ट डालता है ऑयल की सीवी को बढ़ाने में, ठीक है। तो मेन जो कंस्टिट्यूएंट जो रीज़न है ऑयल का सीवी ज़्यादा होने का, वो ये है कि हाँ उसमें जो हाइड्रोजन की मात्रा होती है वो कोल की मात्रा से ज़्यादा होती है, इसलिए इसकी सीवी ज़्यादा होती है। क्वेश्चन है what constituent of fuel are measured in proximate analysis, ठीक है, हमें पता है मेन क्या चार कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं, फिक्स कार्बन, वीएम, एस और मॉइस्चर, ठीक है। What are four basic sample of, basis of sample analysis of coal? ये अब मैं बोल सकता हूँ कहाँ काफ़ी आप बोल सकते हैं कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक आता है। तो आप बोल सकते, आपको पता है कि हाँ ए आर बी यानी कि एग्रेसिव बेसिस, ए डी यानी कि air dry basis, D B यानी कि ड्राई बेसिस और डी ए एफ यानी कि ड्राई एस फ्री बेसिस। ये चार हमारे मेन सैम्पलिंग प्रोसेस है कोल के, ठीक है। Why N C V is less than G C V, ये भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है और काफ़ी लोग पूछ लेते हैं। तो ये है N C V is equal to G C V minus जो मॉइस्चर प्लस हाइड्रोजन है उनके कारण जो लेटेंट हीट हमारा लॉस होता है वही हमारा रीज़न है। तो हम बात करेंगे कि कितना हाइड्रोजन है, कितना इस हाइड्रोजन का कितना मॉइस्चर बनता है, तो nine H two plus M. Nine H two क्यों आता है इसके बारे में हमने पहले भी बहुत बार डिस्कस किया है, तो मुझे नहीं लगता है कि हाँ आपको यहाँ पर एक्सप्लेन करने की ज़रूरत है। तो आप सिंपल सा बताएँगे कि हाँ फार्मूला अगर आपसे पूछा जाता है तो आपको मेन यही बताना है कि हाँ जो उसमें मॉइस्चर और हाइड्रोजन होता है उसके कारण हमारा जो है एनसीवी में हीट लॉ, जो एनसीवी का कैलोरीफिक वैल्यू कम होता है, क्योंकि क्या होता है कि उससे हम जो हीट लॉस हुआ उसको निकाल लेते हैं, जीसीवी में से माइनस कर लेते हैं, इसलिए वो एनसीवी कम होता है जीसीवी से। अगर उनसे आपसे फार्मूला पूछा जाए तभी आपको ये फार्मूला बताना है, बाकी ज़रूरत नहीं है। Normally energy content in Indian coal is exposed at what? तो अगर हम बात करें कि हाँ इंडियन कोल की अगर हम बात करें तो हमको यूजफुल हीट वैल्यू के रूप में करते हैं और useful heat value is equal to eight nine double zero minus one thirty eight S plus moisture, ये फार्मूला यूज़ किया जाता है, ठीक है। What is empirical relation of G C V and U ultimate heat value U H V? G C V is equal to useful heat value plus three six four five minus seventy five point four M divide by one point four double six, ठीक है। ये एम्पेरिकल रिलेशन है, अगर वो आपसे नहीं पूछते हैं तो कोई ज़रूरत नहीं है, आप चाहें तो इस क्वेश्चन को स्किप भी कर सकते हैं, सर यूज़ नहीं होता है हमारे प्लांट में तो मुझे याद नहीं है, लेकिन अगर आपको याद है तो मैं बोलूँगा आपके लिए कि ये प्लस पॉइंट रहेगा कि आप उसका आंसर दे पाते हो। What are the minimum three things required for combustion? हमें पता है fuel, oxygen and three T, यानी कि टेम्परेचर, टर्बुलेंस एंड टाइम। ये तीन चीज़ें हमें पता है कि हाँ ट्रिपल ट्रिपल टी का मतलब क्या होता है, वो ट्रिपल टी में भी है time, temperature and turbulence. Turbulence मतलब कैसे वो मिक्सिंग होता है, कितने समय तक वो रहता है, जहाँ फायरिंग हो रहा है वहाँ पर फायरिंग फायरिंग जोन में कितने टाइम तक रहता है, और तीसरा हमारा टाइम टेम्परेचर हो गया और वहाँ का जो टेम्परेचर है वो बर्न करता है। तो ये तीन चीज़ें हैं जो हमारा ट्रिपल टी में कवर होता है, और तीन चीज़ें ज़रूरत भी हैं, ट्रिपल टी, ऑक्सीजन और फ्यूल। ये किसी भी minimum three things required for the combustion के लिए ज़रूरी है।
What is the formula use to calculate theoretical air required in K G to burn one K G of fuel? हमें पता है ये भी फार्मूला, इसके बारे में मैंने कई बार डिस्कस किया है। Theoretical air is equal to four point three five into eight point eight by double eight by three carbon plus hydrogen plus sulphur minus oxygen, ये फार्मूला हमें पता है, ठीक है। What is excess air? Common question है ये सब, बहुत नहीं है, लेकिन इनको डिफाइन कैसे करना है। Excess air is an air apart from the theoretical air for proper combustion of fuel, ठीक है। तो हमें वन वर्ड में कैसे डिफाइन करना है, हमारा मेन टारगेट ये है, न कि हमारा पूरा पूरा इसके ऊपर कहानी बतानी है। What is S fusion temperature, या फिर वो बोल सकते हैं कि ए एफ टी क्या होता है। क्या होता है कि कई कई प्लांट में हम देखे हैं कि शॉर्ट्स फॉर्म जो है वो अलग अलग यूज़ बोल यूज़ किया जाता है। आप बोलेंगे कि हाँ turbine हीटर कहीं पूछा जाता है, केवल एच आर कहीं कहीं एच आर बोला जाता है कि आपके प्लांट का एच आर कितना है, तो वहाँ पे आप पूछ सकते हैं सर आप एच आर मतलब क्या है, तो वो बोलेंगे कि नॉर्मली क्या होता है कि आपको एच आर नहीं पता है, तो आप पहले भी होता, कई बार ऐसा होता है कि हर प्लांट में अलग अलग टर्म्स को यूज़ किया जाता है, अलग अलग वर्ड को यूज़ किया जाता है। तो अगर आपको नहीं है क्लियर हो रहा है तो आप उनसे पूछ सकते हैं कि सर हो सकता है ये टर्म हमारे प्लांट में किसी और नाम से जाना जाता है, तो आप प्लीज़ मुझे इसका फुल फॉर्म बता दीजिए, ठीक है। तो आपको हो सकता है कि ये ए एफ टी पूछें, नो डाउट आपको पता है कि हाँ ए एफ टी का फुल फॉर्म क्या होता है, एस फ्यूजन टेम्परेचर। तो वो टेम्परेचर जिसमें कि हमारा क्या होता है, कोल सॉफ्टनिंग और मेल्ट मेल्टिंग बिहेवियर को शो करता है कि कोल कोयला सॉफ्ट हो रहा है या फिर वो मेल्ट हो रहा है। अगर फ्यूजन टेम्परेचर कम है तो क्या होगा, वो मेल्ट हो जाएगा और मेल्ट होकर चिपक जाएगा। तो हम चाहते हैं, हमारा प्राइमरी रहता है कि हाँ जो कोल कोल के केस में हम हाई एफ टी कोल को प्रीफर करते हैं, क्योंकि वो क्या होता है, मेल्ट ना हो, केवल उसका फ्यूज़न ना हो। फ्यूज़न होने का मतलब है कि फ्यूज़न होगा तो क्या हो जाएगा, उसका कंबस्टन नहीं हो पाएगा और मेल्ट करके low F T low low F T coal होता है कि अनप्रिफरेबल होता है, लेकिन क्या होता है कि उसका प्राइस कम होने की वजह से कई जगह इसको यूज़ करते हैं, ठीक है। तो वो सॉफ्टनिंग नेचर को बताता है। Low S fusion temperature is responsible for the slagging and fouling in the boiler. तो हमारा जो रिक्वायरमेंट होता है लो एफ टी कोल होता है, sorry high F T coal होता है as compare instead of low F T. Why grinding index of coal is important? तो ग्राइंडिंग इंडेक्स को हम बोलते हैं कि हार्ड ग्रूव ग्राइंडिंग इंडेक्स भी बोलते हैं। Is the grindability of coal बताता है कि हाँ कोल कितना हार्ड है, सॉफ्ट है, उसकी एच जी आई के फॉर्म में बोलते हैं कि उसकी ग्राइंडेबिलिटी इंडेक्स कितनी है। And smaller H G I नहीं कि अगर जो जो जिस वो जिसका एच जी आई कम होता है, हार्ड ग्रूव इंडेक्स कम होता है, the harder coal is, यानी कि जिसका हार्ड एच जी आई कम होगा वो कोल हार्डर होगा एज कंपेयर टू अगर जिसका एच जी आई ज़्यादा है वो सॉफ्टर कोल होगा, ठीक है।
ये नॉर्मली ये जो है ये फैक्टर यूज़ करने की ज़रूरत होती है, कोल मिल में होता है जहाँ पे हमको कोल को क्रश करके पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट करना होता है। तो मिल में एच जी आई की बहुत बड़ी इंपॉर्टेंस होती है। बाकी अगर सी एफ बी सी में जहाँ पे मिल यूज़ नहीं किया जाता है तो वो टर्म अगर आपके यहाँ नहीं यूज़ हुआ था क्योंकि आपने एच जी आई नहीं सुना है तो कोई बड़ा इशू नहीं है। आप बोल सकते हैं कि सर हमारे यहाँ कोल मिल यूज़ नहीं होता है तो हमें एच जी आई के बारे में ज़्यादा नहीं पता है। लेकिन अगर आप पी एफ BOILER में से रखते हो ताल्लुक तो आपको एच जी आई पता होना चाहिए। How gradation of coal is done? Gradation of coal is done with useful heat value और gross calorific value of coal with corresponding to the ash and moisture. ठीक है। What is turn down ratio? Turn down ratio क्या होता है? ये BOILER के रिस्पेक्ट में भी आता है क्योंकि BOILER का भी टर्न डाउन रेशियो हम बोलते हैं। अगर हम बात करें आप BOILER का देखेंगे, मैनुअल देखेंगे तो वहाँ पर भी आपको BOILER का टर्न डाउन दिखेगा कि टर्न डाउन रेशियो आपके BOILER का कितना है। तो जो टर्न डाउन रेशियो रेशियो होता है वो आपका मैक्सिमम ऑपरेटिंग कैपेसिटी जिस पे स्मूथ BOILER चलता है और मिनिमम, ये दोनों का रेशियो होता है। तो हमारे यहाँ पर जो FUEL ऑयल के केस में है कि हमारा जो बर्नर है, ऑयल बर्नर है, उसका टर्न डाउन रेशियो कितना होता है। तो बर्नर की जो मैक्सिमम कैपेसिटी है और जो लोअर कैपेसिटी जिस पे वो स्मूथली चलता है उनके रेशियो को टर्न डाउन रेशियो हम बोलते हैं। What is stoichiometric combustion mixture? Stoichiometric combustile mixture क्या होता है? स्टोकोमेट्रिक कंबाइन कंबाइंड मिक्सचर होता है fuel mixture with no excess air, यानी कि हम बात करें कि उसमें स्टोकोमेट्रिक एयर केवल रहेगी, यानी कि हम जो एक्सेस एयर देते हैं वो एक्सेस एयर वहाँ पर नहीं रहेगा। तो FUEL प्लस जो थियोरेटिकल एयर जितना रिक्वायरमेंट चाहिए उस FUEL में जो भी कंस्टिट्यूएंट है, कार्बन हुआ, हाइड्रोजन हुआ, ऑक्सीजन और सल्फर हुआ, इसके लिए पर्टिकुलर जितना ऑक्सीजन चाहिए बस उतना ही हम एयर प्रोवाइड करें, उतना ही ऑक्सीजन प्रोवाइड करें, तो हम बोलते हैं उसको stoichiometric combustile mixture with no excess air. ठीक है, एक्सेस एयर यानी कि उसमें नहीं है। Boiling temperature of water depend upon what? ठीक है, boiling temperature of water depend on various varies with system pressure at which water is heated. आप इस pressure. What is sensible heat? Sensible is required to convert 1 kg of water from 0 degree centigrade to boiling temperature, यानी कि बॉइलिंग टेम्परेचर जो है वाटर का बॉइलिंग टेम्परेचर वहाँ तक 0 डिग्री सेंटीग्रेड से लेकर के जो हीट हम प्रोवाइड करते हैं वो हीट को हम बोलते हैं sensible heat. What is happen what is happen to temperature of water when heated after the boiling? सीधा बात है कि हाँ, आफ्टर द बॉइलिंग क्या होगा, वो स्टीमिंग स्टार्ट कर देगा, क्योंकि वो बॉइलिंग के बाद वो क्या होगा, लेटेंट हीट लेगा, जो भी हीट लेगा वो लेटेंट हीट के फॉर्म में लेगा, और लेटेंट हीट क्या करता है, फेज चेंज करता है, यानी कि हमारा boiling water to steam convert करता है। What is latent heat? वही उसमें आ गया कि it is the heat required to convert 1 kg of water at it boiling point temperature to dry saturated steam. ठीक है, what is dry saturated steam? Steam having no moisture and wetness is called dry saturated steam. ये वन वर्ड है, आप बोल सकते हैं कि एक तरह का रिवीजन भी हो जाएगा आपका।
लेकिन इसको वन वर्ड में कैसे आंसर देना है, ये सब चीज़ें इसमें हैं। What is degree of super heat? Degree of super heat हमें पता है सुपर हीटेड टेम्परेचर और ड्राई सैचुरेटेड टेम्परेचर के बीच में जो डिफरेंस होता है उसको हम डिग्री ऑफ सुपर हीट बोलते हैं। What is critical point and what happen there, ये अच्छा क्वेश्चन है। Critical point of water directly converted to superheated steam instead of water to saturated steam then superheated steam. यानी कि अगर हम बात करें कि हम नॉर्मली अगर हम अपने BOILER में देख, हीटअप करते हैं तो क्या होता है कि हमारे जो हमने पहले भी डिस्कस किया है कि हमारा क्रिटिकल प्रेशर जो है, क्रिटिकल BOILER का प्रेशर, ऑपरेटिंग प्रेशर जो होता है वो 221.2 बार होता है। तो उसके नीचे के जित-, उस, उस प्रेशर से नीचे जितने भी ऑपरेटिंग प्रेशर वाले BOILER हैं वो हमारे क्रिटिकल प्रेशर BOILER नहीं हैं। तो वहाँ पे जो कन्वर्जन होता है, पहले हम क्या करते हैं, फीड वाटर से, अ, STEAM में कन्वर्ट करते हैं और फिर सैचुरेटेड STEAM में करते हैं, उसके बाद हमारा सुपर हीटेड STEAM में कन्वर्जन होता है। लेकिन क्रिटिकल प्रेशर, क्रिटिकल पॉइंट वहाँ वो है जहाँ पर सीधे सीधे वाटर का टेम्परेचर फेज चेंज होता है water to super heated steam में, ठीक है। तो हम बात करते हैं कि वहाँ पर हमें ये, ये कन्वर्जन नहीं होता है कि हमारा पहले STEAM हो, इसलिए हमारा वो ड्रमलेस BOILER होता है, हमने पहले भी डिस्कस किया हुआ इसके बारे में। तो where pressure of the system increases, sensible heat increases and latent heat of vaporization decreases. यानी कि जो हमारा लेटेंट हीट हम बात करते हैं, जो जरूरत पड़ती थी, वो लेटेंट हीट क्या होता है, क्रिटिकल प्रेशर पे जीरो हो जाता है। And at certain pressure the latent heat of latent heat become zero, यानी कि वो पॉइंट जिस पे लेटेंट हीट जीरो हो जाता है उसको हम बोलते हैं क्रिटिकल पॉइंट, या फिर वो प्रेशर जिस पे ये फेज चेंज होता है, ये, अ, लेटेंट हीट जीरो हो जाती है, उस प्रेशर को बोलते हैं क्रिटिकल प्रेशर, जो कि होता है 221.2 bar. Why steam table is use, ये भी है एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं। STEAM table का यूज़ क्या है कि वो थर्मोडा-, थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टीज़ को बताता है। जैसे कि अगर हम बात करें थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टी हमारा कौन सा है कि हमारा अगर हम एंथैल्पी कितनी है हमारी, ठीक है, एंट्रोपी कितनी है हमारी, उसका वेपर प्रेशर कितना है, ये सब चीज़ें क्या है कि थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टीज़ हैं, इसके बारे में हमको STEAM table अवेयर करता है और बताता है, ठीक है। और उसमें अगर हम बात करें कि हाँ स्पेसिफिक वॉल्यूम कितना होता है, हमें जैसे हम बात करें कि हाँ वाटर अगर फेज है, वाटर फेज है तो वहाँ पर उसकी इंथैल्पी कितनी होगी, STEAM में कितनी होगी, तो ये सब चीज़ें हमारा एक थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टीज़ को बताता है हमारा, क्योंकि इसको कैलकुलेट करने में बहुत टाइम लगता है। तो हमने क्या कर दिया है, एक जगह के जि-, जो पहले के लोगों हैं जिन्होंने, जिनको लगा कि हाँ इसकी ज़रूरत है, कि उन्होंने एक थर्मो, सारी थर्मोडायनेमिक प्रॉपर्टीज़ को एक प्रेशर और टेम्परेचर के, अ, के फॉर्म में एक STEAM table में कन्वर्ट कर दिया, जिससे कि हमें ये सब चीज़ें बार-बार कैलकुलेट नहीं करनी पड़ती और इजीली हम एक बुक से उसको डायरेक्टली वैल्यू निकाल लेते हैं, ठीक है। चलिए ये हमारा दो टॉपिक कवर हुआ, मिलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक में, तब तक के लिए thank you so much, bye bye and best of luck.